हेलो दोस्तों, नमस्कार। आइए स्टार्ट करते हैं आज की क्लास। ट्वेंटी नाइन्थ ऑफ दिसंबर का एडिटोरियल है Turning tide. तो Turning tide का मतलब पहले जान लो। इसका मतलब होता है change a situation. Turning tide का चेंजिंग सिचुएशन मान लो, बदलती हुई स्थितियां, चेंजिंग सिचुएशन, बदलती हुई स्थिति। ये तो इस टाइटल का मतलब है, बदलती हुई स्थिति। तो टर्न द टाइड एक फ्रेज होती है, इसका मतलब होता है चेंज द सिचुएशन। इस एडिटोरियल का पीडीएफ आपको टेलीग्राम चैनल से कलेक्ट करना है, जो कि सुबह ही अपलोड कर दिया जाता है। उसके साथ वो कैप भी होती है, तो आपको पता लग जाता है कि कौन सा सेशन हम डिस्कस करने वाले हैं और कौन सी वर्ड्स आपने सीखने वाले हैं। तो उससे आप पहले से अगर उसको पढ़ कर आते हैं, उसके बाद ये सेशन देखते हैं, तो आपको ये पता लग जाता है कि कितनी गलतियां आपने की हैं, कहाँ कहाँ पे आपको क्या-क्या अर्थ निकालना था, कैसे डिफ़िकल्ट वर्ड्स को हैंडल किया जाता है, कैसे ग्रामर के कॉन्सेप्ट्स को रटने की आवश्यकता नहीं पड़ती। ये सब चीज़ें आपको समझ में आ जाएंगी। टेलीग्राम चैनल से वो पीडीएफ आप प्राप्त कर सकते हैं। तो इंडियाज गुड्स एक्सपोर्ट्स रिबाउंडेड। अच्छा, एक बात और कि आप, अ, सेशन को पूरा देखा करो, कंप्लीट सेशन देखोगे तभी तो कुछ फ़ायदा होगा। पाँच दस मिनट देखने से, पंद्रह मिनट देखने से, बीच बीच में से देखने से कुछ मिलने वाला है नहीं। जो भी इसके की हाइलाइट्स हैं, जो भी इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं, वो सब तो मैं आपको अलग से एक वीडियो बनाकर प्रोवाइड करवा ही रहा हूँ। पिछले भी कुछ सेशन आपने देखे होंगे, तीन चार मिनट के वीडियोज़ होते हैं, उसमें जो भी हाईलाइट्स होते हैं, जो भी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स आपके लिए होते हैं कॉम्पिटेटिव एग्जाम के लिहाज से, वो आपको अलग से प्रोवाइड करवा दिए जाएंगे। बाकी आप सेशन को पूरा देखने की आदत डालिए और कंप्लीट नोट्स मेंटेन करने की आदत डालिए, और जब भी नया सेशन आप देखें उससे पहले पिछले सेशन को रिवाइज करके देखा करो, बहुत इंप्रूवमेंट आपको आएगा। इसके अतिरिक्त आप ज़रूर से लाइक भी करके जाएं और शेयर भी करें दोस्तों के साथ अधिक से अधिक, ताकि और लोग भी जुड़ सकें और लोग भी जान सकें कि कैसे अंग्रेजी आसान हो सकती है। India's goods exports rebounded. Rebound क्या होता है? रिबाउंड का मतलब होता है बाउंस बैक, मतलब फिर से उछाल आना, ठीक है। तो भारत का जो गुड्स एक्सपोर्ट्स है, भारत का जो सामान का निर्यात है, वो रिबाउंड हुआ, मतलब उसमें फिर से उछाल आया, रिकवरी उसमें आई। फ्रॉम ए नियरली, नियरली का मतलब है अबाउट या अप्रोक्सीमेटली, लगभग सत्रह परसेंट डिप था। डिप का मतलब है गिरावट, फॉल, डिक्लाइन। तो सत्रह परसेंट गिरावट थी अक्टूबर में। अब ये थोड़ा सा ज़ीरो पॉइंट सिक्स परसेंट, माइल्ड मतलब हल्का, लाइट, ज़ीरो पॉइंट सिक्स परसेंट इसमें अपटिक हुआ है। अपटिक का मतलब है स्मॉल इंक्रीज, थोड़ा बहुत यहां बढ़ोतरी देखने को मिली है नवंबर में।
सब्जेक्ट से गुड्स एक्सपोर्ट्स, वर्ब है रिबाउंडेड। तो भारत के सामान के निर्यात में थोड़ा सा बाउंस बैक हुआ है, थोड़ा सा उछाल आया है। लगभग 17% डिप था अक्टूबर में, अब ये थोड़ा सा बढ़ोतरी हुई है नवंबर में 0.6% की माइल्ड ये ग्रोथ हुई है, ठीक है। रिबाउंड अपटिक का मतलब आपने जान लिया, डिप का मतलब जान लिया। आगे देखिए, while the value of exports recovered, while है वो दो क्लोजेस को जोड़ता है, तो एक क्लोज तो है वाइल से लेकर और यहां तक अक्टूबर तक, दूसरा क्लोज it, it से स्टार्ट हो रहा है फिर आगे तक है, ये सितंबर तक है। तो दोनों क्लोज एक दूसरे के विपरीत आपको मिल सकते हैं, क्योंकि वाइल जो है वो ऑल्दो या दो जो कंजंक्शन होते हैं वैसा ही काम ये करता है। तो कह रहा है while the value of exports, तो हालांकि जो वैल्यू है एक्सपोर्ट्स की वो रिकवर हुई है, और कितनी गई है, 32 बिलियन डॉलर गई है। अक्टूबर में कितनी थी, 29.8 बिलियन डॉलर थी। फिर भी it is still significantly below, अभी भी यह बहुत ज़्यादा कम है। सिग्निफिकेंटली का मतलब है कंसिडरेबली, काफ़ी ज़्यादा, और स्टिल का मतलब है इवन now, अभी भी ये काफ़ी ज़्यादा कम है। बिलो है वो लेवल में कम होने के लिए आता है। तो 39 billion dollar average between April and September, मतलब अगर अप्रैल और सितंबर के एवरेज को देखें तो उससे काफ़ी कम है ये, ठीक है। तो यहाँ कुछ चीज़ें काम की थी कि वैल्यू की वर्ब है वो तो है रिकवर्ड, it की वर्ब है वो है इज, ठीक है। वाइल कंजंक्शन है, दोनों विपरीत क्लोजेज जो हो, होंगे उनको जोड़ने का काम करेगा। स्टिल का मतलब इवन now होता है, एडवर्ब होता है। कंसिडरेबली सिग्निफिकेंटली का सिनोनिम है, ये भी एडवर्ब है। तो यद्यपि जो वैल्यू है एक्सपोर्ट्स की वो रिकवर हुई 32 बिलियन डॉलर तक गई रिकवर होकर, और पहले अक्टूबर में कितनी थी, 29.8 बिलियन डॉलर थी। फिर भी ये बहुत ज़्यादा कम है उनचालीस बिलियन डॉलर से अगर तुलना करें तो। और ये उनचालीस बिलियन डॉलर कब का बता रहा है, अप्रैल और सितंबर के बीच का जो एवरेज है ना उसकी बात कर रहा है। बिटवीन के साथ में हम एंड लगाते हैं तो ये एंड they रखा है। आगे कह रहा है इंपोर्ट्स ग्रोथ मॉडरेटेड, मॉडरेट का मतलब बैलेंस होना है, संतुलित होना है। तो जो आयात वाले में वृद्धि हुई है वो मॉडरेट हुई, ये इसकी वर्ब है, और कहां तक गई, 5.4% तक। With the value of shipments slipping to 55.9 billion dollar. और इसमें आप शिपमेंट्स जो देखेंगे, शिपमेंट्स का मतलब होता है सामान को एक स्थान से दूसरे स्थान तक कैरी करवाने का प्रोसेस, ठीक है। सामान को एक स्थान से दूसरे स्थान तक ले जाने की प्रक्रिया होती है, उसको शिपमेंट बोलते हैं। तो आयात में जो ग्रोथ है वो मॉडरेट हुई, कहां तक, 5.94% तक गई, जबकि जो शिपमेंट्स की वैल्यू है वो गिरावट उसमें आई है 55.9 बिलियन डॉलर तक ये चला गया है। टू लगाते हैं मतलब यहां तक गया है, ये इसकी मंजिल हो गई, डेस्टिनेशन हो गई। अ लेवल, ये एक ऐसा स्तर है लास्ट सीन इन फरवरी, जो कि पिछले फरवरी 2022 में देखा गया था, पिछली बार फरवरी 2022 में देखा गया था, विच वाज फॉलोड बाय, और इसका पीछा किसने किया, ये फॉलो किया गया 7 months of import bills of around 60 billion dollar.
मतलब इसके बाद में सात महीने का इंपोर्ट बिल है वो लगभग कितना रहा, साठ बिलियन डॉलर तक रहा। तो क्या कहना चाहता है, इंपोर्ट्स ग्रोथ की वर्ब मॉडरेटेड है, विच की वर्ब वाज फॉलोड है, और बी के साथ में थर्ड फॉर्म है, बी के साथ थर्ड फॉर्म है तो ये पैसिव है। तो इंपोर्ट्स ग्रोथ जो है वो मॉडरेट रही, 5.4% तक गई, जबकि जो शिपमेंट्स की वैल्यू है वो स्लिप हुई, खिसकी, नीचे की तरफ गई, डिप हुई, 55.9 बिलियन डॉलर तक गई। ये एक ऐसा लेवल है जो पिछली बार फरवरी 2022 में देखा गया और इसको फॉलो किया, मतलब इसके बाद में सात महीने तक इंपोर्ट्स बिल जो है वो लगभग इतना रहा, 60 बिलियन डॉलर तक रहा। ठीक है, इसके आगे देखिए, इसका स्क्रीनशॉट आप ले सकते हैं। फिर कह रहा है कि the merchandise trade deficit, merchandise का मतलब होता है वो सामान जिसको बेचा जाता है, ठीक है, जो सामान कोई गुड्स जिसको बेचते हैं, गुड्स फॉर सेल जो होता है उसको मर्चेंडाइज बोलते हैं। तो वस्तुओं का जो ट्रेड डेफिसिट है, डेफिसिट का मतलब घाटा होता है, डेफिसिट का मतलब ये मान लो कि निर्यात कम हो रहा है, आयात ज्यादा हो रहा है, तो वो डेफिसिट है। तो मर्चेंडाइज ट्रेड डेफिसिट जो है वो ईज हुआ, ईज हुआ थोड़ा सा मतलब ढीला पड़ा, ईज का मतलब थोड़ा ढीला पड़ना, और कहां तक गया, 25 बिलियन डॉलर के नीचे गया, बिलो लेवल में नीचे के लिए आता है, बिलो का ऑपोजिट जो है वो अबव होता है, बिलो का विपरीत प्रेपोजिशन अबव होता है। तो मर्चेंडाइज ट्रेड डेफिसिट है वो थोड़ा ढीला पड़ा और 25 बिलियन डॉलर से नीचे गया पहली बार पांच महीनों में, for the first time in five months. First है वो ऑर्डिनल नंबर है, फर्स्ट सेकंड थर्ड फोर्थ ये सब ऑर्डिनल नंबर्स होते हैं, इनसे पहले हमें द का प्रयोग करना पड़ता है, ये पता होना चाहिए। नेक्स्ट देखिए, the easing of some commodities prices, जो कुछ कमोडिटीज हैं, कमोडिटी का मतलब वस्तुएं हैं जिसको खरीदते बेचते हैं, उन वस्तुओं को कमोडिटी बोलते हैं। तो कुछ वस्तुओं की कीमतों में जो ईजिंग मतलब थोड़ी सी ढिलाई आई है, थोड़ा सा नरम पड़ी है वस्तुओं की कीमतें, ये हेल्प कर सकती हैं किस चीज में, कर्ब करने में, नियंत्रित करने में। कर्ब का मतलब होता है रोकना, रेस्ट्रिक्ट करना, रिस्ट्रेन करना। रेस्ट्रिक्ट कह सकते हो, रिस्ट्रेन कह सकते हो। तो ये थोड़ा हेल्प कर सकता है रेस्ट्रिक्ट करने में, रिस्ट्रेन करने में, किसको, इंपोर्ट बिल को, जो आयात का बिल ज्यादा जा रहा है उसको, एंड डेफिसिट और जो घाटा है उसको, टू सम एक्सटेंट मतलब कुछ स्तर तक। एक्सटेंट का मतलब होता है level. But this could cut both ways. Cut both ways एक फ्रेज है, इसका मतलब होता है दोनों ही तरफ होना, अच्छा प्रभाव भी पड़ना, बुरा प्रभाव भी पड़ना। तो both good and bad impact, इसको बोलते हैं कट बोथ वेज, ये एक फ्रेज है। लेकिन ये दोनों तरफ का असर डाल सकता है। कारण क्या है, एज यहां कंजंक्शन है, इसका मतलब क्योंकि है, क्योंकि जो वैल्यू है कुछ एक्सपोर्ट्स की वो बूम हुई, बूम का मतलब है इंक्रीज हुई, ठीक है। Because of global price trends earlier, किस कारण से हुई? ग्लोबल प्राइस ट्रेंड्स के कारण, जो वैश्विक कीमतों का रुझान है उसके कारण will also decline. तो ये जो है मतलब जो एक्सपोर्ट्स की कीमतें, एक्सपोर्ट जो बूम हुआ था उसमें भी गिरावट आई है। तो हालाँकि इंपोर्ट बिल तो कम हो जाएगा, इंपोर्ट में पैसा ज़्यादा खर्च कर रहे थे वो कम हो जाएगा, लेकिन यहाँ पे एक्सपोर्ट जो कुछ समय के लिए एक बार बूम हुआ था उसमें भी गिरावट आएगी। ठीक है, सब्जेक्ट वर्ब देखें तो ईजिंग की वर्ब है वो मे हेल्प है, मे मॉडल है, हेल्प बेस फॉर्म है मॉडल के साथ, दिस है इसकी वर्ब could cut है, और दैट है वो आ रहा है एक्सपोर्ट्स के लिए, इसकी वर्ब है वो बूम्ड है। ठीक है, कट बोथ वेज एक फ्रेज है, इसका मतलब होता है, अ, दोनों तरफ का असर डालना, अच्छा बुरा दोनों प्रभाव पड़ना। अच्छा, हेल्प के साथ में दो सिचुएशंस बनती है, आप चाहें तो हेल्प के साथ में सीधा बेस फॉर्म लगाएँ, सा-, चाहे तो टू के साथ बेस फॉर्म लगाएँ, बोथ आर पॉसिबल। लेकिन ध्यान रखेंगे कि टू के साथ जनरली हेल्प के साथ बेस फॉर्म देखने को मिलेगी आपको न्यूज़पेपर रीडिंग के दौरान, तो ये बेस फॉर्म दे रखी है, कब टू के बगैर दे रखी है, ये भी सही है। एक्सटेंट का मतलब लेवल होता है, ठीक, बूम का मतलब इंक्रीज होना होता है। ऑल्सो है ये एडवर्ब है, और ऑल्सो की पोजीशन जनरली याद रखिए कि जब आप एडवर्ब की बात करते हो तो आपको पोजीशन पता होनी चाहिए। एड-, ऑल जो एडवर्ब होते हैं उनकी पोजीशंस को लेकर प्रश्न आते हैं परीक्षाओं में। तो ऑल्सो एक एडवर्ब है और ये जनरली मैन वर्ब से पहले आता है, ऑल्सो यहां मैन वर्ब से पहले आएगा जनरली। अगर लिंकिंग वर्ब होती है is M R was were ये सब, तो इनके बाद में आता है, या फिर कभी-कभी क्या होता है सेंटेंस के पहले आ जाता है, तो सेंटेंस के शुरुआत में भी आ सकता है, मैन वर्ब से पहले भी आ सकता है और लिंकिंग वर्ब के बाद में भी आ सकता है। ये सब आपको ऑल्सो के बारे में ध्यान रखना है। डिक्लाइन का मतलब गिरावट आना है, फॉल होना है। इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं आप। इसके बाद देखिए, इसके बाद कह रहा है part of the import bill dip, तो थोड़ा बहुत जो गिरावट इसमें आई है इंपोर्ट बिल में, ये ट्रिगर हुआ। ट्रिगर हुआ मतलब एक्टिवेट हुआ, एक्टिवेट उत्प्रेरित होना होता है, सेट ऑफ करना कह सकते हो, ठीक है, एक्टिवेट या सेट ऑफ ट्रिगर के सिनोनिम्स होंगे। तो थोड़ा जो इंपोर्ट बिल में गिरावट आई है ना, उसके पीछे थोड़ा सा हिस्सा जो है वो ट्रिगर किया गया, उसका एक छोटा मोटा पार्ट की इसमें इसका भी योगदान था। तो किसका योगदान था? ये ट्रिगर हुआ था lower non oil cargo. Cargo का मतलब क्या होता है? कार्गो इसको बोलते हैं, और कार्गो का मतलब है, आ, किसी एयरक्राफ्ट के द्वारा या शिप के द्वारा किसी एक चीज को दूसरी जगह से ले, आ, मतलब कैरी करना, ट्रांसपोर्ट करना चीजों को, उसको कार्गो बोलते हैं। नॉन ऑयल कार्गो का मतलब हो गया कि ऑयल के अतिरिक्त कोई वस्तु अगर है, मतलब ऑयल नहीं होना चाहिए, बाकी कोई वस्तु है उसकी बात कर रहा है। तो कह रहा है कि थोड़ा बहुत जो इंपोर्ट बिल में गिरावट आई थी वो ट्रिगर किसके द्वारा था कि कम यहाँ पे नॉन ऑयल कार्गो हुआ, मतलब ऑयल के अतिरिक्त कोई वस्तु अगर ट्रांसपोर्ट की जानी है तो वो कम हुआ। सिग्नलिंग, संकेत देते हुए, प्रेजेंट पार्टिसिपल है। जब दो एक्शन साथ साथ में होते हैं कि एक ऐसे किया और एक ऐसा करते हुए किया, तो उसे हम प्रेजेंट पार्टिसिपल नाम देते हैं और उसके साथ में हम आईएनजी लगाते हैं। तो सिग्नल देते हुए, संकेत करते हुए किस चीज का? स्लोइंग डोमेस्टिक डिमांड, जो डोमेस्टिक डिमांड है, घरेलू डिमांड है, कम होती हुई घरेलू डिमांड, स्लो का मतलब कम होता हुआ, डोमेस्टिक का मतलब घरेलू, डिमांड का मतलब मांग, तो कम होती हुई जो घरेलू मांग है उसका संकेत देते हुए। लेकिन नॉन ऑयल एक्सपोर्ट्स के जो परफॉर्मेंस है, जो नॉन ऑयल मतलब ऑयल के अतिरिक्त कुछ भी आप एक्सपोर्ट कर रहे हो उसकी परफॉर्मेंस जो है वो काफी चिंता का विषय है, बहुत ज्यादा चिंता का विषय है, ठीक है। सब्जेक्ट है अ पार्ट, वर्ब है इसकी वॉज ट्रिगर्ड, पैसिव है बी के साथ में थर्ड फॉर्म है। बी का मतलब इज एम आर होता है, बी का मतलब वॉज वर होता है, बी का मतलब बीन होता है, बी होता है, बीइंग होता है, ये सब बी के फॉर्म्स हैं। तो अ पार्ट की वर्ब है वॉज ट्रिगर्ड है, ठीक है। अच्छा, यहाँ पे ये जो परफॉर्मेंस है इसकी वर्ब is है। तो क्या कहना चाहता है? तो इंपोर्ट बिल में डिप जो है उसका एक हिस्सा ट्रिगर किया गया था लोअर नॉन ऑयल कार्गो के द्वारा। इसमें यह संकेत मिला कि घरेलू डिमांड कम हो रही है, लेकिन नॉन ऑयल एक्सपोर्ट्स की जो परफॉर्मेंस है वो एक ग्रेटर वरी है, काफी बड़ी चिंता का विषय है, ठीक है। Their share in exports growth, उनका जो हिस्सा है, किसका, ये एक्सपोर्ट्स की बात कर रहा है, नॉन ऑयल एक्सपोर्ट्स जो हैं, तेल के अतिरिक्त किसी चीज का निर्यात किया गया उसकी बात कर रहा है। ये पजेसिव एडजेक्टिव है, पजेसिव एडजेक्टिव के बाद में नाउन लगाते हैं हम। तो उनका जो शेयर है इन एक्सपोर्ट्स, एक्सपोर्ट्स ग्रोथ में हैज बीन श्रिंकिंग, तो ये ग्रोथ की वर्ब, ये जो शेयर की वर्ब है वो हैज बीन श्रिंकिंग है। श्रिंक का मतलब होता है कॉन्ट्रैक्ट होना, रिड्यूस होना, कम होना। तो उनका जो हिस्सा है एक्सपोर्ट्स ग्रोथ में ये श्रिंक हो रहा है कब से, जून से ही। तो एक काम की बात यहां पे है कि जब भी आप फॉर या सिंस के साथ टाइम देखें, जब भी आप देखें फॉर या सिंस के साथ टाइम, तो फिर आपको ध्यान क्या रखना है, परफेक्टिव एस्पेक्ट लगना हो चाहिए उस सेंटेंस में। परफेक्टिव का मतलब चाहे परफेक्ट हो ये हो सकता है, परफेक्ट कंटिन्यूअस हो ये हो सकता है, तो परफेक्टिव एस्पेक्ट लगना चाहिए। इसी कारण से ये has been shrinking present perfect continuous use किया जा रहा है। तो उनका जो हिस्सा है एक्सपोर्ट्स ग्रोथ में वो सिकुड़ रहा है, वो कम हो रहा है, किसमें, कब से, जून से। विद द कॉन्ट्रैक्शन, अब इस चीज के साथ, इसके चलते कि जो संकुचन है, जो श्रिंकेज है, जो कॉन्ट्रैक्शन है, जो रिडक्शन है, वो काफी बढ़ रहा है, एक्सिलरेट हो रहा है, मतलब बढ़ रहा है। फॉर मैनी सेक्टर्स, बहुत सारे सेक्टर्स के लिए ऐसा है। कब से, सितंबर से लेकर नवंबर तक। अब थोड़ा सेक्टर्स की बात बताएगा। इंजीनियरिंग गुड्स, इंजीनियरिंग गुड्स का मतलब है कुछ बनाने के लिए जो सामान चाहिए होता है ना, उसको इंजीनियरिंग गुड्स बोलते हैं। जैसे कि ट्रांसपोर्टेशन के लिए जो सामान चाहिए वो इंजीनियरिंग गुड्स में आता है, है ना, या इंडस्ट्री के लिए कोई सामान चाहिए वो इंजीनियरिंग गुड्स में आता है। तो engineering goods that drove, drive के सेकंड फॉर्म है, पुश करने का मतलब है, इस ड्रॉ का मतलब है पुश करना, आगे की तरफ धकेलना। तो इंजीनियरिंग गुड्स जिसने कि भारत का रिकॉर्ड 422 बिलियन डॉलर गुड्स एक्सपोर्ट्स को ड्राइव किया, मतलब इसके कारण भारत का सामान का जो निर्यात है वो इतना पहुंचा।
कब? 21-22 में। ये भी, ये जो इंजीनियरिंग गुड्स है इसकी वर्ब कॉन्ट्रैक्टेड है, ये संकुचित हो गई, कितनी? इतनी। जबकि टेक्सटाइल्स मतलब वस्त्र उद्योग, कपड़ों की बात कर रहे हैं, फेल, फॉल की सेकेंड फॉर्म है, स्टीपर 25%, स्टीपर का मतलब है शार्पर, ये और भी तेजी से गिरा है और 25% गिरावट इसमें आई है, ठीक है। तो देयर शेयर की वर्ब है हैज बीन श्रिंकिंग, और इंजीनियरिंग गुड्स है इसके लिए दैट रिलेटिव प्रोनाउन है, तो इसकी वर्ब है वो है ड्रॉ, और फिर इंजीनियरिंग गुड्स की वर्ब है वो कॉन्ट्रैक्टेड, टेक्सटाइल्स की वर्ब है वो फेल। और याद रखेंगे एक चीज कि फॉल है वो इनट्रांजिटिव वर्ब है, इसकी सेकेंड फॉर्म फेल होती है, थर्ड फॉर्म फॉलन होती है। और अगर फेल ये हो तो इसकी सेकेंड फॉर्म फेलेड होती है और थर्ड फॉर्म भी फेलेड होती है। फेल फेलेड फेलेड होगा, फॉल फेल फॉलन होगा। ये ट्रांजिटिव वर्ब है, इसका मतलब गिराना होता है, और फॉल है इसका मतलब गिरना होता है। ये डिफरेंस है दोनों में, ध्यान रखेंगे आप। तो कह रहा है कि जून से ही जो नॉन ऑयल एक्सपोर्ट्स है उनकी एक्सपोर्ट्स ग्रोथ में हिस्सेदारी है वो घट रही है, और इसमें देखा गया है कि बहुत सारे सेक्टर्स हैं उसमें भी कॉन्ट्रैक्शन की गति काफ़ी तेज़ है। सितंबर से लेकर नवंबर तक से देखने को मिला, फ्रॉम के साथ टू लगता है, यहाँ से शुरुआत होती है और नवंबर में एंड होता है। अब बताया कुछ वस्तुओं के नाम, तो इंजीनियरिंग गुड्स जो हैं, जो कि जिसने कि अधिकांश अधिकतर भारत का जो रिकॉर्ड 422 बिलियन डॉलर का जो गुड्स एक्सपोर्ट हुआ था उसको इसने ड्राइव किया, इसको पुश किया, इसको धकेला, इसको चलाया। 2021-22 में ये इंजीनियरिंग गुड्स भी कॉन्ट्रैक्ट हुआ है 11.3%, जबकि टेक्सटाइल्स में गिरावट आई इससे भी तेज 25%। ठीक है, इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। फिर कह रहा है दिसंबर पेंडिंग फेस्टिव ऑर्डर्स, फेस्टिव मतलब फेस्टिवल से संबंधित, दिसंबर में जो फेस्टिवल से संबंधित जो ऑर्डर्स हैं वो पेंडिंग है, तो ये अभी भी मई है तो संभावना बता रहा है। स्टिल लिफ्ट, लिफ्ट मतलब उठाना, ये अभी भी उठा सकता है एक्सपोर्ट नंबर्स को, मतलब निर्यात के आंकड़े बढ़ा सकता है मंथ ऑन मंथ, मतलब महीने दर महीने। But the onset of 2023 would spell greater pressures. Onset का मतलब नोट कर लो, ऑनसेट नाउन है और इसका मतलब होता है बिगिनिंग या स्टार्ट, बिगिनिंग या स्टार्ट, प्रारंभ को बोलते हैं। अच्छा, ऑनसेट नाउन है, ये कैसे पता लगा? तो ये डिटर्मिनर है, इसके ठीक बाद में आ रहा है, इसलिए मैंने इसको कह दिया कि नाउन है। और मंथ ऑन मंथ वाली बात बता दूं कि जब दो एक जैसी नाउन हो, एन वन बराबर एन टू हो और बीच में प्रेपोजिशन हो, तो ये दोनों ही नाउन सिंगुलर होती हैं और साथ में वर्ब भी सिंगुलर आती है, याद रखिएगा। जब दो एक जैसी नाउन प्रेपोजिशन से जुड़ी हुई होती हैं और बीच में प्रेपोजिशन आता है तो दोनों नाउन सिंगुलर होती है और वर्ब भी सिंगुलर होती है। तो दिसंबर के जो पेंडिंग ऑर्डर्स हैं कि फेस्टिवल सीजन के अंदर कुछ ऑर्डर्स और मिलेंगे, तो अभी भी ऐसा हो सकता है। स्टिल का मतलब इवन नाउ होता है, एडवर्ब है। लिफ्ट कर सकता है मतलब बढ़ा सकता है, इंक्रीज कर सकता है एक्सपोर्ट के आंकड़ों को महीने दर महीने अगर तुलना करेंगे तो।
लेकिन 2023 का जो प्रारंभ है वो ग्रेटर प्रेशर्स यहाँ पे कोज कर सकता है। स्पेल का मतलब है रिजल्ट होना, और रिजल्ट भी क्या कि, अ, रिजल्ट थोड़ा नेगेटिव होगा इसमें। तो अगर कोई नकारात्मक परिणाम का अगर कोई कारण बनता है तो उसको बोलते हैं हम स्पेल। लेकिन 2023 की शुरुआत जो है वो काफ़ी ज़्यादा दबाव बढ़ा देगा किसके लिए, भारत के ट्रेड स्टोरी के लिए। मतलब भारत की जो व्यापारिक कहानी चल रही है, व्यापार की जो कथा चल रही है, ये जो नैरेटिव चल रहा है, इसके अंदर बहुत ज़्यादा प्रेशर ये इंक्रीज कर देगा। विद की मार्केट्स, इसमें जो महत्वपूर्ण बाजार हैं, हेडिंग इनटू ए रिसेशन, वो जा रहे हैं किसमें, रिसेशन में। आर्थिक संकट का उनको सामना करना पड़ रहा है। रिसेशन का मतलब होता है स्लम्प, मतलब आर्थिक संकट को बोलते हैं, ठीक है। हेडिंग इनटू का मतलब है ये उसके टुवार्ड्स जा रहा है, उस दिशा में जा रहा है, ठीक है। तो भारत के जो की मार्केट्स है, की का मतलब यहाँ इंपॉर्टेंट है क्योंकि एडजेक्टिव है। की जब एडजेक्टिव होता है, नाउन से पहले आता है, तो इसका मतलब होता है सिग्निफिकेंट, इंपॉर्टेंट, वाइटल। तो जो महत्वपूर्ण बाजार है वो रिसेशन का उसका सामना करना पड़ रहा है। Having grown 11.1% in the first 8 months of 22-23। अब देखिए हैविंग के साथ थर्ड फॉर्म है तो ये परफेक्ट पार्टिसिपल कहलाता है। ग्रोन, ग्रोन जो है वो ग्रो, ग्रू, ग्रोन ऐसे फॉर्म बनती है तीनों। ग्रो फर्स्ट फॉर्म है, फिर ग्रू सेकंड फॉर्म है, फिर ग्रोन थर्ड फॉर्म है, ठीक है। तो हैविंग ग्रोन, हैविंग के साथ थर्ड फॉर्म मतलब ऐसा होने के बाद, तो 11.1% बढ़ोतरी इसमें हुई है आ, पहले 8 महीनों में 2022-23 के। तो 2022-23 के पहले 8 महीनों में 11.1% बढ़ जाने के बाद गुड्स एक्सपोर्ट्स जो है वो अभी भी गिर सकता है, कितना, 2.3% पूरे साल के दौरान। ओवर का मतलब है ड्यूरिंग, ओवर एक प्रेपोजिशन है और इसका मतलब है ड्यूरिंग, लिख लीजिए ये। तो ये ऐसा पॉसिबल है, ठीक है। तो कह रहा है कि 2022 ये, अ, 2022-23 के शुरुआती 8 महीनों के अंदर 11.1% बढ़ोतरी तो हुई है, लेकिन गुड्स का आयात जो है, निर्यात जो है वो अभी भी गिरावट उसमें आ सकती है 2.3% की पूरे साल की अगर बात करें तो। और ये बात किसने बताई है, एक केयर रेटिंग रिसर्च पेपर है, उसने चेतावनी दी है इस बारे में। क्वेश्चन का मतलब है वार्न करना, अलर्ट करना। तो ये जा-, मतलब चेतावनी दी है कब, ट्यूसडे को। जब पर्टिकुलर किसी डे और डेट की आप बात करते हो तो वहां पे ऑन लगता है, तो ट्यूसडे की ही बात है इसलिए ऑन का प्रयोग है। इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए। फिर कह रहा है while the World Trade Organization expects, तो जब यद्यपि वाइल फिर आ रहा है, दो क्लोजेस को जोड़ेगा, दोनों विपरीत विचारधारा के, दोनों विपरीत नेचर के होंगे। तो यद्यपि जो डब्ल्यूटीओ है उसकी आशा है, वो एक्सपेक्ट करता है कि global goods trade to grow just 11% in 2023, कि पूरा जो वैश्विक बाजार का जो माहौल है, जो वैश्विक वस्तुओं का व्यापार है वो बढ़ेगा, केवल 1% बढ़ेगा 2023 में। तो केयर जो है, ये जो रेटिंग एजेंसी है, रेकन का मतलब होता है कंसीडर करना, या फिर रेकन का मतलब होता है थिंक, सोचना, विचारना, राय रखना। लेकिन केयर को ऐसा लगता है कि भारत का एक्सपोर्ट जो है वो बढ़ सकता है। कितना? मीगर। मीगर का मतलब होता है इनएडिक्वेट या स्कैंटी, बहुत ही कम, लिटिल, स्कैंटी या लिटिल। तो 2023-24 वाला जो वित्त वर्ष है उसमें इतना परसेंट बढ़ सकता है, मतलब हालाँकि बढ़ोतरी तो अल्प ही है, कम है, लेकिन इतना हो सकता है, ये रेकन का, ये इसका केयर का मानना है। तो डब्ल्यूटीओ का एक्सपेक्टेशन तो ये है कि ग्लोबल ट्रेड्स जो हैं वो बढ़ेंगे कितना, केवल 1% 2023 में, जबकि केयर जो है वो उसका मानना है कि भारत के जो एक्सपोर्ट्स है वो उसमें थोड़ी बहुत बढ़ोतरी हो सकती है, 1.5% ये हो सकता है 2023-24 में। Services exports and remittance inflows, remittance का मतलब होता है जो सेंट मनी होती है, जो भेजा गया प्रेषित धन होता है उसको बोलते हैं। रिमिटेंस मतलब होता है सेंट मनी, भेजा हुआ धन, प्रेषित धन। तो अगर सेवा क्षेत्र की बात करें और जो पैसा भेजा जाता है विदेशों से, जो काम करने वाले लोग हैं, इंडिया के लोग बाहर काम कर रहे हैं, वहाँ से जो पैसा भेजते हैं वो यहाँ भारत को कुशन कर सकते हैं। कुशन का मतलब है प्रोटेक्ट या शील्ड, वो सुरक्षा दे सकते हैं, वो राहत दे सकते हैं। किसको? भारत के वर्तमान करंट, करंट अकाउंट डेफिसिट को, जो करंट अकाउंट का घाटा चल रहा है उसको किससे बचा सकते हैं? फ्रॉम गुड्स ट्रेड इंबैलेंस, जो गुड्स ट्रेड का असंतुलन देखने को मिल रहा है उससे, एंड रेस्ट्रिक्ट और रोक सकते हैं इकोनॉमी के एक्सटर्नल वल्नरेबिलिटीज को। एक्सटर्नल मतलब बाहरी, वल्नरेबिलिटी का मतलब रिस्क, खतरे। तो जो बाहरी खतरे हैं देश की अर्थव्यवस्था को उससे बचा सकते हैं, उसको रोक सकते हैं। ठीक है, तो सब्जेक्ट वर्ब देख लेंगे इसके अंदर। तो एक तो सर्विसेज एक्सपोर्ट्स और रिमिटेंस इनफ्लोज, इनफ्लोज का मतलब जो पैसा आपके पास आ रहा है, आउटफ्लो मतलब जो बाहर जा रहा है। ठीक है, तो ये आमदनी होगी एक प्रकार से। तो services exports and remittances inflows, inflows ये सब्जेक्ट हो गया, इसकी वर्ब है मे कुशन, कुशन का मतलब है प्रोटेक्ट या शील्ड। और जब पता हो कि प्रोटेक्ट करते हैं, किससे प्रोटेक्ट करते हैं, किससे बचाते हैं, उसके लिए फ्रॉम लगता है, तो यहाँ फ्रॉम है। तो सर्विसेज एक्सपोर्ट्स और जो सेंट मनी का जो इनफ्लोज है, ये पैसा जो आएगा, ये हो सकता है कि भारत के करंट अकाउंट डेफिसिट को बचा ले, किससे? गुड्स ट्रेड के इम्बैलेंस से। ठीक है, और इकोनॉमी का जो बाहरी खतरे हैं उससे बचा ले, उसको रोक दे। लेकिन पॉलिसी मेकर्स को आवश्यकता है, पॉलिसी मेकर्स की वो अब नीड है टू फोकस ऑन, फोकस के साथ ऑन लगेगा, इंश्योरिंग प्रेपोजिशन आ गया इसलिए आईएनजी लग गया, a soft landing for factories. Soft landing का मतलब होता है कि भाई ठीक है, अर्थव्यवस्था के अंदर प्रॉब्लम्स तो चल रही हैं, लेकिन उससे रिसेशन नहीं आ जाए, कुछ ऐसे हालात में रखना कि वो आर्थिक संकट का सामना नहीं करना पड़े, आर्थिक मंदी का सामना नहीं करना पड़े, उसको सॉफ्ट लैंडिंग बोलते हैं। लेकिन पॉलिसी मेकर्स जो हैं, नीति निर्माता जो हैं, उनको आवश्यकता है कि वो इस पर ध्यान फोकस करें कि ये सुनिश्चित करें कि फैक्ट्रीज के अंदर आर्थिक मंदी का सामना ना करना पड़े इन एक्सपोर्ट इंटेंसिव सेक्टर्स। किसमें? वो फैक्ट्रीज जहां पे एक्सपोर्ट ज्यादा होता है सामान, है ना। एक्सपोर्ट इंटेंसिव सेक्टर्स का मतलब वो क्षेत्र जो एक्सपोर्ट इंटेंसिव है, जहां पे निर्यात ज्यादा होता है।
That are, that are sectors के लिए रिलेटिव प्रोनाउन है, that are also massive employers, और ये ऐसे जो सेक्टर्स होते हैं जहां पे निर्यात ज़्यादा होता है वहां पे रोजगार भी ज़्यादा मिलता है। मैसिव का मतलब होता है ह्यूज, ये बहुत ज़्यादा मात्रा में रोजगार सृजित करते हैं, काफ़ी ज़्यादा रोजगार देते हैं। सो that, ताकि अगर ऐसा करोगे तो इससे क्या होगा, ग्लोबल ग्लूम, ग्लूम का मतलब है डिसअपॉइंटमेंट, डिसअपॉइंटमेंट, या फिर आप इसे कहोगे, अ, सैडनेस, डिजेक्टेडनेस, निराशा, डिजेक्टेडनेस। तो जो पूरे विश्व के अंदर व्यापार के इस कंटेक्स्ट में निराशा देखने को मिल रही है, वो यहाँ डोमेस्टिक सेंटिमेंट को प्रभावित नहीं करेगा अगर ऐसा होगा तो। तो जो घरेलू मार्केट में जो निवेशक हैं, जो पैसा मार्केट में निवेश करना चाहते हैं, वो डरे हुए हैं, तो वो चीज़ प्रभावित नहीं होगी, इसलिए ऐसा करने की आवश्यकता है पॉलिसी मेकर्स को। तो पॉलिसी मेकर्स की वर्ब नीड है, दैट रिलेटिव प्रोनाउन सेक्टर्स के लिए है, वर्ब है आर, और मैंने कहा था कि लिंकिंग वर्ब अगर होगी तो ऑल्सो का प्रयोग बाद में होगा, तो लिंकिंग वर्ब है आर, इसलिए ऑल्सो इसके बाद में है। ग्लोबल ग्लूम है, इसकी वर्ब है डज नॉट हिट, ठीक है। आगे देखिए, आगे कह रहा है इन रिसेंट वीक्स, हाल ही के सप्ताह की अगर बात करें, हाल ही के वीक्स की अगर बात करें तो गवर्नमेंट बीलेटेडली, बीलेटेडली का मतलब होता है देरी से, स्क्रैप का मतलब क्या है, स्क्रैप का मतलब है रिमूव करना, गेट रिड ऑफ कह सकते हो, मतलब हटाना, गेट रिड ऑफ कह दो या डिस्कार्ड कह दो, हटाना, D I S C A R D. तो हाल ही के सप्ताह में गवर्नमेंट ने देरी से हटा दिया एक्सपोर्ट ड्यूटी को, जो निर्यात पर कर लिया जाता था, किस पर, स्टील और आयरन ओर, मतलब स्टील पर और लोहे पर। ओर का मतलब तो खैर अयस्क होता है, लोहे का अयस्क, हेमेटाइट है ना, ये सब सुना होगा आपने, F E two O three जो फॉर्मूला बनता है केमिस्ट्री में। तो ये जो है इस पर, अ, स्टील और आयरन ओर पर जो एक्सपोर्ट ड्यूटी लगती थी उसको गवर्नमेंट ने हटा दिया, हालांकि हटाया देरी से ही लेकिन हटा दिया। That was hurting engineering exports too, और ये जो चीज़ है, ये जो एक्सपोर्ट ड्यूटी है, ये इंजीनियरिंग एक्सपोर्ट्स के अंदर भी प्रभावित कर रही थी, इसको भी हर्ट कर रही थी क्षेत्र को। And brought them under a tax refund scheme, और इसको सरकार, अ, टैक्स रिफंड स्कीम के तहत भी ले आई है, ठीक है। इन सेक्टर्स को सरकार जो है टैक्स रिफंड स्कीम के अंदर भी ले आई है, with thus far excluded sectors like drugs and chemicals, जो कि अब तक, दस फार का मतलब है सो फार, ये सेक्टर अब तक बाहर था, एक्सक्लूडेड था, किससे, अ, जैसे कि ड्रग्स और केमिकल्स है, दवाई वाला जो क्षेत्र है, केमिकल्स वाला क्षेत्र है, उसकी तरह ये भी टैक्स स्कीम के, टैक्स रिफंड स्कीम के तहत आता नहीं था, इसको ले आई इस टैक्स रिफंड स्कीम के तहत। तो गवर्नमेंट की वर्ब है वो स्क्रैप्ड है, दैट आ रहा है वो आ रहा है इसी के लिए, ये जो एक्सपोर्ट ड्यूटी है इसके लिए, इसकी वर्ब है वॉज हर्टिंग। तो कह रहा है कि हाल ही के सप्ताह में गवर्नमेंट ने देरी से एक्सपोर्ट ड्यूटी को हटा दिया है, आ, लोहे और स्टील पर जो एक्सपोर्ट ड्यूटी लगती थी उसको, और इस चीज़ ने प्रभावित किया किसको, ये प्रभावित कर रहा था इंजीनियरिंग एक्सपोर्ट्स को भी।
और इनको ले आई है स्टील कोर और जो आयरन ओर को कहां पे ले आई है, टैक्स रिफंड स्कीम के तहत, जो कि अब तक ड्रग्स और केमिकल्स की तरह एक्सक्लूडेड सेक्टर्स थे, बाहर निकाले हुए सेक्टर्स थे, इसमें शामिल नहीं थे। सेक्टर्स यहाँ पे नाउन है, एक्सक्लूडेड यहाँ पे एडजेक्टिव है और पास्ट पार्टिसिपल है। Keeping an eye, keep an eye का मतलब होता है नजर बनाकर रखना, ऑन मार्केट रियलिटीज, तो मार्केट की जो वास्तविकताएं हैं उस पर नजर बना के रखना जो है, टू रेस्पॉन्ड डेफ्टली, ताकि वो कुशलता से, एप्टली कह सकते हो इसको, स्किलफुली कह सकते हो, कुशलता से कह सकते हो। तो मार्केट की जो वास्तविकताएं हैं उस पर नजर बना के रखना, किस लिए? ताकि बड़ी कुशलता से हम रेस्पॉन्ड कर सकें टू इमर्जिंग चैलेंजेस। और रेस्पॉन्ड किसको करना है? जो भी चैलेंजेस उभर रहे हैं, उभरते हुए चैलेंज है, जो सामने आ रहे चुनौतियां हैं उसकी तरफ। तो ये कीप की वर्ब हो गई इज, क्योंकि आईएनजी फॉर्म है और मैंने हर एक सेशन में लगभग बताया है आपको कि जब जब आईएनजी फॉर्म सब्जेक्ट बनती है तो उसे ग्रामर की भाषा में आप जेरेंड बोलते हैं, आम बोलचाल की भाषा में उसको वर्बल नाउन कहा जाता है। तो ये वर्बल नाउन है, जेरेंड है। तो कीप एन आई तो एक फ्रेज है, इसका मतलब नजर बना के रखना, ठीक है, अलर्ट रहना। तो मार्केट की वास्तविकताओं पर नजर बना के रखना किस लिए? ताकि इमर्जिंग चैलेंजेस को कुशलता से रेस्पॉन्ड किया जा सके। ये वाइटल है, वाइटल मतलब इंपॉर्टेंट है, महत्वपूर्ण है। किस लिए? भारतीय निर्यातकों के लिए। टू सस्टेन, ताकि वो सस्टेन कर सकें, ताकि वो चलते रह सकें, लगातार बने रह सकें। Through that coming turmoil and perhaps, मतलब किस में सस्टेन करना है? जो अभी आने वाला टर्मोइल है। टर्मोइल का मतलब होता है उथल पुथल, डिसऑर्डर, कैओस, डिसऑर्डर कह सकते हो, जो आने वाली उथल पुथल है उससे। एंड परहैप्स और शायद even expand their share in the global trade pie. Pie का मतलब थोड़ा हिस्सा है, शेयर है, ठीक है। और ग्लोबल ट्रेड पाई के अंदर वैश्विक बाजार, वैश्विक व्यापार का जो हिस्सा है उसमें जो उनका शेयर है उसको बढ़ा सके, एक्सपेंड कर सके, मतलब इंक्रीज कर सके, ठीक है। रिपीट कर देता हूं कि मार्केट रियलिटीज पर नजर बनाकर रखना किस लिए? ताकि उभरते हुए चैलेंजेस जो हैं, चैलेंजेस कैसे इमर्जिंग, इमर्जिंग यहां प्रेजेंट पार्टिसिपल है, जो चैलेंजेस लगातार सामने आ रहे हैं उसको कुशलता से उसको रेस्पॉन्ड किया जा सके। ये महत्वपूर्ण है भारतीय एक्सपोर्टर्स के लिए, ताकि वो आने वाले उथल-पुथल को सहन कर जाएं, उसमें से निकल जाएं, उसको सस्टेन कर जाएं और शायद अपना जो हिस्सेदारी है वो बढ़ा सकें, एक्सपेंड कर सकें। किसमें? ग्लोबल ट्रेड पाई में, वैश्विक व्यापार के जो हिस्सा है उसमें। Vietnam, Cambodia, Bangladesh and China, ये चार देश इनकी वर्ब है। सो इन्होंने देखा है उनका शेयर बढ़ा है, their share rise even when global trade growth itself slowed. उस स्थिति में भी जब वैश्विक व्यापार की ग्रोथ भी आ, अपने आप में गिर रही थी।
जब पूरा वैश्विक व्यापार चौपट हो रहा था तो इन चारों देशों ने अपना जो हिस्सेदारी है, अपना जो शेयर है, उसमें राइज देखा, बढ़ोतरी देखी in the years before Covid 19। किन वर्षों में? जब कोविड 19 आया था उससे पहले के वर्षों में। इंडिया टू, भारत भी, टू का प्रयोग हम उस शब्द के ठीक बाद में करते हैं जिस पर इंफेसाइज करना होता है, जिस पर स्ट्रेस डालना होता है। तो भारत भी क्या करना चाहिए? भारत को भी एस्पायर करना चाहिए। एस्पायर का मतलब है डिजायर, इच्छा करनी चाहिए, स्ट्रॉन्ग डिजायर रखनी चाहिए। किसकी? टू इमर्ज स्ट्रॉन्गर, कि भारत और मजबूती से सामने आए, उभर कर आए। किससे? ब्रूइंग स्टॉर्म से। जो तूफान इस ब्रू हो रहा है, ब्रू हो रहा है मतलब लगातार, मतलब जो नजदीक आ रहा है। ब्रू का मतलब है about to happen, about to happen, या जो, अ, इंपेंडिंग है, क्या कहोगे? इंपेंडिंग, या फिर क्या कहोगे, इसे कह सकते हो आप, अ, नियरिंग, जो नजदीक आ रहा है। तो भारत को भी क्या करना चाहिए? बहुत स्ट्रॉन्ग डिजायर रखनी चाहिए कि भारत स्ट्रॉन्ग इमर्ज करे, बहुत अधिक मजबूती से उभर कर आए सामने। किससे? उस तूफान से जो कि तूफान आने वाला है, जो निकट है, जो नजदीक है। ठीक है, तो ये था आज के इस सेशन में। अब मिलेंगे हम कल एक नए सेशन के साथ ठीक शाम 5 बजे। तब तक के लिए नमस्कार, थैंक यू वेरी मच।